खेती को लाप का धंदा बनाने के लिए केंद्र सरकार दोरा कई योजना है संचालित की जा रही है इनी में से एक है प्रदान मंतरे करशी सिचाई योजना जिसके परिणाम स्वरूप अब कई ऐसे अंचलों में भी करशी सुलब हुई है जहां या तो वर्षा कम हुई है या फिर भूजरिस्तर कम हो रहा है प्रदेश के खंडवा जिले में योजना का किस तरह क्रियानवेयन हुआ है हमारी एक्राउन रिपॉर्ट देखिए प्रदान मंतरी क्रशी सिचाई योजना ने किसानों को अब कई विकल प्रदान किये हैं सिचाई के लिए परियाप्त पानी होने से कई किसान वर्ष भर तक अपनी जमीन से उत्पादन ले रहे हैं कुछ ऐसी ही कहानी है खंडवा जले के ग्राम भंडारिया के रहने वाले किसान सौरब राठोर की प्रदान मंतरी क्रशी सिचाई योजना का लाव लेकर ये ड्रिपलर पद्दती से क्रशी कर रहे हैं कम पानी में ज्यादा फसल प्राप्त करने वाले योजना की जहत किसानों को 45-55 प्रतीशत तक अनुदान मिलता है योजना के चलते किसानों को अपने खेतों में सीचाई के लिए पाइपलाइन बिछाने, मोटर पंप लगाने आदी पर अनुदान प्राप्त होता है जिससे खेतों के निकट पानी स्तृत ना होने के बावजूत किसान वैकल पे कुपाय कर अपनी उपज की परयाप्त सीचाई कर पाते हैं प्लस कम लागत हो गई है उसके बाद पाइपलेन से सिचाई हो लाती है इस प्रिंकल से पानी कम लगता है और पसलों का पादन बढ़ा है जिससे लाब हमको हुआ है वहीं सौरब राठोर की तरह जिले के नहलदा में रहने वाले किसान शाम सिंग राठोर ने भी प्रदान मंतरी क्रिशी सिचाई योजना का लाब लेकर खेत में ड्रिप लगाई और बेहतर मुनाफ़ा प्राप्त किया है वे अपनी ग्राम को कई अन्य किसानों की भी इस रद दिविया था को की बचत होती है समय कम लगता है मतलब मज़ूरी कम लगती इसमें एक आदमी इसका कर सकता है बहुती बढ़िया योजना चलू हुई है मैंने सोयम ने ट्रीप की फालमिटीच करके वह योजना लगाई है मेरो को वह सुवीदा और अगरायो मिल चुकी है जो जाजा मात्रा मे पाने को परियाब करना ता र्रीप और बहुत ही कं मात्रा में और कपास और मैं में में चुकी मैंने क pem सोग और दृट old90ansen की हूँ और इस साल मेरा कपास इसके अंतरगत हमारे अभी तक जो है हमने 17-18 में अभी तकरीबन 18-86 हेक्टर एरिया जो है और सिंचित हुआ है जिले का जो 2340 हेक्टर रगबा सिचाई जो है ड्रीप और स्पिंकलर और पाइपलाइन के माध्यम से बढ़ा है हमारा